दुनिया में कुछ भी कर लेना आगे बढ़ने के लिए अनेथिकल मत होना यार। खतनाक बात बोल रहा हूं मैं आपको। कुछ भी कर लेना अनेथिकल मत होना। लॉट की आता है बूम रेंग की तरह, सूद समेथ ले जाएगा सब। दो रुपया कम कमा लेना अनेथिकल मत होना। क्योंकि अगर दो रुपया ज्यादा कमा लिया अनेथिकल होके तो दो की जगा दो हजार ले जाएगा बापस। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो। आपके अकाउंट में गड़बड हो सकती है, उसके पाद चंदर गुपता है एक सी है। उसका खाता बहुत खतर्नाक है। 1893 की ए घटा आपको सनाता हूं, 1893, 1893 एक लड़का था उसका नाम था हैंडरी, USA, Texas की गटना है। एक लड़का था हैंडरी, उसकी बहन को किसी ने दोखा दे दिया प्यार में। 1893 में, USA, Texas की कटना है। इसको रिपलीज बिलीव इट और नॉट में दर्ज किया गया है। हैंडरी की बहन को किसी ने दोखा दे दिया मभबत में। तो जिस लड़के ने दोखा दिया हैंडरी बहुत गुसे में उसको मिलने गया। अब जब हैंडरी बहुत गुसे में उसको मिलने गया वहां पर तो दोनों की कहा सुनी हो गई क्योंकि उसने उसकी बहन को दोखा दिया था। तो Henry ने आप देखाना दाव अपनी पिस्टल से गोली चला लिए, उस लड़के पे, आजब उस लड़के पे Henry ने गोली चलाई, तो गोली चलते ही वो लड़का गिर गया, Henry वाप्स आ गया, हेंडरी को लगा कि लड़का मर चुका है उसकी सिस्टर ने सुसाइट कर लिया इस गटना के कुछ दिन के बाद हेंडरी ने भी बने आपको शूट कर लिया तो बेहन भाई भी मर गए और वो जो लड़का था उसको भी फायर शूट हो गया था लेकिन कुद्रत की विडंबना देखिए कि जो इसको गोली थी वो गोली लगी नहीं कान से लगके पीछे पेड़ में दस गई वो लड़का खड़ा हो गया हेंडरी की वाप पर जाने के बाद खड़ा हो गया उसकी जिन्दकी वैसी चलने लग गई 1913 में 1893 में ये गटना होई थी 1913 में इस गटना के 20 बरस के बाद वो लड़का अपने घर निर्मान करता है घर बना रहा है घर बनाते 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 उस लड़के को लकडी की जरुवत पड़ी उसको लगा लखड़ी लेने बजार कहां जाओं क्योंकि वो जो गोली गई थी वो पीछे पेड में दस गई लड़के ने उस पेड में डाइनामाइट लगा दिया कि यहीं से लखड़ी मिल जाएगी मुझे बजार क्यों जाना है अब वो गोली दसी है उसके अंदर जैसे ही डाइनामाइट ब्लास्ट हुआ है वो गोली निगली और सीधा उस लड़के के मात्य के बीच में गुज गई और उस लड़की की डेथ होगी बीच साल के बाद 1893 में घटना हुई उसका रिवर्ट बैक अब हुआ आफ्टर तो ऐसा नहीं है कि आप फ्री हैं कुछ भी इभी सीडी करके मैं बार बार बोलता हुआ अपने सेशनस में कि कर्म फल भोगना पड़ता है आज कल परसों वीज दिन बाद एक दिन तो गूम के बूम रेंग वापिस आता है